सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएं।
Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित। आप देख रहे हैं इस समय Nios DElEd video lecture series 504 और 505 कोर्स के लिए। तो अब तक आपने अगर पहले के वीडियो लेक्चर्स को नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखें। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर आप क्लिक करें तो सारे लेक्चर्स आपको वहां पर मिल जाएंगे, तो आप ज़रूर देख लें उन्हें। आज इस लेक्चर में आगे बढ़ेंगे और हम कवर करेंगे अगला टॉपिक कोर्स 505 का टॉपिक है ये टॉपिक नंबर 1.4। तो इसको हम आज कवर करेंगे। तो ये टॉपिक है आपका पर्यावरण को बच्चों बच्चे के साथ जोड़ना। जैसे कि आप समझ रहे हैं, इससे पहले हमने पर्यावरण में बाल विकास में पर्यावरण के महत्व को जाना, पर्यावरण क्या है जाना, और अब हम जानेंगे पर्यावरण को बच्चे के साथ जोड़ना कितना आवश्यक है और क्या करना होता है इसके लिए। तो चलिए बढ़ते हैं इसकी तरफ। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इसको आप उस नज़रिए से समझें जो आपको शिक्षक होने के नाते भी काफ़ी मदद करेगा बच्चों के केस में। तो आप उसी नज़रिए से पढ़ें और जिस तरह से Nios में प्रश्न बहुत ही घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं तो हर टॉपिक को समझने का प्रयास करें, ये मेरा आपको सजेशन है। तो चलिए बढ़ते हैं इसकी तरफ। अब टॉपिक है पर्यावरण को बच्चे के साथ जोड़ना। तो ये बताया गया है इसमें कि कक्षा एक से आठवीं तक की जो कक्षा होती है या एक से आठ साल तक, आठवीं तक का जो आठ साल का समय होता है, उस समय को उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण माना है। उन्होंने कहा है कि इस समय बच्चों की जो तर्क है, तर्क शक्ति है, बुद्धि है, उसकी भावनाएं हैं, उसके जो कहना चाहिए बाहरी दुनिया में जो कौशल है, सामाजिक कौशल, वो सभी बहुत अच्छे से विकसित होते हैं और उनको एक कहना चाहिए इस समय आकार लेते हैं वो। ये ये उस वो समय होता है जो जिसमें ये सारी चीज़ें डेवलप होती हैं। अब इसमें ये बात नहीं है कि केवल जो शैक्षिक चीज़ें हैं यानी कि शिक्षा से जुड़ी हुई, एजुकेशन से जुड़ी हुई चीज़ें ही उसके अंदर विकसित होती हैं, बल्कि जो साधारण जीवन है उसमें जो चीज़ें उनको सीखनी है, समझनी है, एक तरह से जीवन के लिए जो शिक्षा होती है जो हमें ज़िंदगी में हमेशा काम देती है, वो भी इस दौरान उसका विकास सबसे ज़्यादा होता है। और अगर मैं बात करूँ जीवन से जुड़ी हुई शिक्षा की, तो जीवन से जुड़ी हुई शिक्षा बच्चों को सबसे ज़्यादा अपने आसपास के माहौल, अपने पर्यावरण से मिलती है। तो वो उन्होंने उसके महत्व को इन्होंने यहाँ बताया कि पर्यावरण में हमारे आसपास संसार का हर पक्ष सम्मिलित होता है। तो हम जानते हैं कि पर्यावरण का अर्थ में हमने समझा था कि ना केवल जैविक, ना केवल प्राकृतिक, ना बल्कि सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक सभी तरह का माहौल पर्यावरण के अंतर्गत आता है। तो इसमें भी उन्होंने यही बात की कि जिस तरह का ये परिदृश्य होगा, जिस तरह का ये माहौल, ये पर्यावरण होगा बच्चे के आसपास, उसी तरह से उसकी समझ में विकास होता है और वो चीज़ें सीखता है। तो इसमें बताया गया है कि अगर बात करें गरीबी की, तो गरीबी एक बच्चे के स्वास्थ्य के विकास और शिक्षा के रास्ते में सबसे बड़ा कारण होती है। ये हम जानते हैं, देश में गरीबी हो अगर तो बच्चे इससे सबसे ज़्यादा इफेक्टेड होते हैं, उनकी एजुकेशन, उनका स्वास्थ्य।
एक सबसे बड़ा कारण बन जाता है आम लोगों की तुलना में। इसमें यह भी बताया गया है कि जिस तरह चूँकि बच्चों की शारीरिक बनावट हो या उनके शरीर के अंग हों या उनका व्यवहार हो या जो उनकी नेचुरल क्यूरोसिटी होती है, जो उनकी प्राकृतिक जिज्ञासा होती है, वो कई कारणों, उन कारणों से उन पर कई चीज़ों का ज़्यादा प्रभाव पड़ता है और लोगों के कंपेयर में जो बड़े होते हैं, वयस्क होते हैं, क्योंकि उनके सोचने समझने और शारीरिक जो और मानसिक जो चीज़ रहती है वो अलग होती है वयस्क की तुलना में, तो हर चीज़ उन पर अलग तरह से और बड़े रूप में प्रभाव छोड़ती है। तो ये यहाँ पर बताया गया ये तो जन्म से पहले ही पर्यावरण के हानिकारक प्रभावों के शिकार हो जाते हैं। तो कई बार ऐसा हमने देखा है कि छोटे बच्चे पर्यावरण का इतना ज़्यादा इफेक्ट होता है कि वो उससे इफेक्ट हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, शारीरिक बात करें तो ये सब चीज़ें उन पर प्रभाव डालती हैं, यही यहाँ पर बताया गया है। दूसरी तरफ ये बताया गया है कि बच्चों से अच्छे पर्यावरण के संरक्षक कोई नहीं हो सकते। इस बात को हम सब भी स्वीकार करेंगे कि एक बार आप या मैं या कोई भी बड़े व्यक्ति को ये कह दिया जाए कि पेड़, मान लीजिए एग्जांपल देता हूँ, उदाहरण आपको, कि आपसे कहा जाए कि पेड़ बचाइए, पेड़ हमारे लिए बहुत आवश्यक हैं, सेव ट्री, लेकिन इस बात को हम शायद एक या दो दिन में भूल जाएंगे, थोड़ा बहुत अप्लाई करेंगे लेकिन उसको छोड़ देते हैं। लेकिन बच्चों का मन ऐसा होता है, अगर उनसे कह दिया जाए कि बच्चों को हम सिखा देते हैं, आपने खुद भी देखा होगा कि आप पेड़ों को बचाइए, पेड़ हमारी रक्षा करते हैं, या फिर गाय हमें दूध देती है, गाय हमारी माता है, इस तरह से कोई चीज़ें हम उनको सिखा देते हैं तो बच्चे किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से अडॉप्ट कर लेते हैं और उसको बहुत ही कहना चाहिए स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं। हम लोगों की तरह उनका ऐसा नहीं होता है। इसलिए बच्चों को पर्यावरण के संरक्षण के तौर पर सबसे बड़ा आ, कहा जा सकता है, क्योंकि वो नेचुरली इस चीज़ के प्रति बहुत जागरूक रहते हैं और इसको प्रभावशाली ढंग से इन चीज़ों को करने के लिए तैयार हो जाते हैं जो भी उनको पर्यावरण से संबंधित कहा जाता है। तो ये आप खुद भी समझ सकते हैं प्रैक्टिकली। अब यहाँ पर बताया गया है कि बच्चे और पर्यावरण के संबंध में कई बड़ी संस्थाएं हैं और यूनाइटेड नेशन जैसी, राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र संघ जैसी ऐसी कई संस्थाएं हैं जिन्होंने कुछ चीज़ें इनको भी स्वीकार की हैं और इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु बताए हैं। यहाँ वही हम आज आगे डिस्कस कर रहे हैं। इसमें बताया गया है बाल अधिकारों का सम्मेलन उन्नीस सौ नवासी का ये समय दिया गया है और कुछ पॉइंट नीचे बताए गए हैं, कुछ बिंदु यहाँ पर बताए गए हैं, तो इनको पढ़ते जाते हैं और समझते जाते हैं। प्राथमिक स्वास्थ्य पहला है, प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल के ढांचे के भीतर बीमारी और कुपोषण का सामना करना। तो सिंपल है कि जो भी स्वास्थ्य नीति बनाई जाती है या स्वास्थ्य संबंधित जो भी चीज़ें की गई हैं गवर्नमेंट के द्वारा, वो ऐसी हो कि जो बीमारियां हैं, कुपोषण खासकर जो है उसका अच्छे से रोकथाम कर सकें, उसका सामना कर सकें, जो बच्चों में बहुत होता है। बच्चों के अस्तित्व, बचाव, विकास के लिए कार्य उद्घोषणा कार्यान्वित करने के लिए कार्य योजना, तो ये भी एक उन्नीस सौ नब्बे में बनाई गई बच्चों के जो अस्तित्व को बचाने के लिए और उनके डेवलपमेंट के लिए एक उसकी उद्घोषणा को कार्यान्वित करने के लिए ये कार्य योजना बनाई जाए, यहाँ पर लिखा गया है, जो कि 1990 में क्रियान्वित हुई। और बीमारियों और कुपोषण का सामना करने के लिए तथा शिक्षा के विकास के द्वारा पर्यावरण का सुधार आवास कार्यावली, तो ये पर्यावरण की सुधार आवास कार्यावली जो कि 1990 में बनी, बच्चों और युवा की आवश्यकताओं विशेष तौर पर उनके रहने के जो पर्यावरण से संबंधित पूरा ध्यान रखा जाए, यानी कि बच्चों के आसपास जो माहौल है, किस माहौल में वो रह रहे हैं, किस तरह से पल पले बड़े हो रहे हैं, उस चीज़ को ध्यान लिया जाए। आवास कार्य कार्यावली, सुधार आवास कार्यावली को उसको नाम दिया गया। आठ देशों के पर्यावरण अग्रणियों के बच्चों के पर्यावरण स्वास्थ्य पर उद्घोषणा, जो आठ बड़े देश थे उन्होंने बच्चों के स्वास्थ्य के संबंध में बड़ी उद्घोषणा की उन्नीस सौ संतानवे में समय दिया गया है। बच्चे पर्यावरण के कई आयामों में से जोखिम का सामना करते हैं, खास तौर पर प्रदूषण का प्रभाव बच्चों पर सबसे ज़्यादा होता है, ये बताया गया है। तो पर्यावरण से किस तरह से उन्हें बचाया जाए, इस बात पर विशेष बल दिया गया। जी आठ देशों की जो होते हैं उनके पर्यावरण मंत्रियों की एक विज्ञप्ति हुई दो हज़ार एक में, और कई ऐसी नीतियां लागू की गई जो बच्चों को सुरक्षित पर्यावरण प्रदान करने के लिए की जाएं। तो इसके लिए देखिए कई देशों ने बड़े सीरियसली कदम उठाए हैं। जी एट देश बहुत बड़ा ग्रुप है ये, और उन्होंने भी इस बात को महत्व दिया कि जन्म से पूर्व, जन्म के तुरंत बाद ही इस बात पर ध्यान रखा जाए कि बच्चों का स्वास्थ्य कैसा है, किस तरह से वो होगा। आज आप देखते हैं स्वास्थ्य संबंधी कई प्रोग्राम गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाते हैं, हमारी गवर्नमेंट के द्वारा भी चलाए जा रहे हैं, जिससे जन्म से पहले और जन्म के बाद कई तरह की सुविधाएं उनको बच्चों को दी जाती हैं, ये हम सभी जानते हैं। अब बताया गया है कि यूरोप और मध्य एशिया के बच्चों के लिए बर्लिन प्रतिज्ञा सामाजिक और आर्थिक अवस्थाओं का ध्यान किए बिना प्रत्येक बच्चे का संरक्षण करो। तो ये यूरोप और मध्य एशिया के बच्चे जो हैं उनके लिए एक बर्लिन प्रतिज्ञा के नाम से, बर्लिन एक जगह है, आ, उन्होंने बताया कि इसमें यह ध्यान रखा जाए कि कोई भी बच्चे के साथ किसी तरह का सामाजिक आर्थिक भेदभाव किए बिना बच्चों को पूरा सपोर्ट किया जाए, उनका ध्यान रखा जाए, उनको संरक्षण दिया जाए, पर्यावरण के खतरों से जो उनको परेशानी रहती है उसको संभाला जाए, उससे सुरक्षा प्रदान की जाए। ग्रामीण शहरी पर्यावरण का निर्माण इस तरह से करना चाहिए कि बच्चों का सम्मान हो, कई प्रकार की खेल, अनौपचारिक अधिगम जो के अवसर जो हैं, यानी कि उनको हर तरह के सीखने, समझने, खेल कूद और सुरक्षा के अवसर बिना किसी भेदभाव के प्रदान किए जाएं। इसका अगर सारांश हम ये समझें तो ये इस बर्लिन प्रतिज्ञा के अंतर्गत बताया गया है। उसके बाद है अगला पॉइंट, संयुक्त राष्ट्र की आम सभा जो हुई, संयुक्त राष्ट्र एक बहुत बड़ा यूनियन नेशन, यूनाइटेड नेशन, ये मई 2002 में उन्होंने एक खास सत्र इसके लिए रखा और संसार के जितने भी अग्रणी थे, यानी कि जो देश के बड़े-बड़े जो अधिकारी थे एक तरह से, औपचारिक रूप से कुछ नियम और सहारा देने वाले कार्यों को अपनाने का उन्हें अवसर मिला और संसार के बच्चों को सुरक्षित बनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र जैसी बड़ी संस्था ने कुछ महत्वपूर्ण बिंदु दिए। उन्होंने इस बात पर एग्री किया, जो पॉइंट नीचे दिए गए हैं, कि कोई भी बच्चा इनसे अछूता ना रहे, यानी कि उसको जो जो सुविधाएं देनी है उससे छूट ना जाए, बच्चों को हमेशा प्राथमिकता मिले, उनकी प्रायोरिटी सबसे पहले हो, आ, सभी को देखभाल मिले, एच I V AIDS से लड़ा जाए, यहाँ पर बताया गया है, उनसे वो बच्चे बचे रहें। बच्चों को हानि पहुँचाना, उनका शोषण तुरंत ही बंद हो जाए और बच्चों की हर बात को सुना जाए, यानी कि उनको अभिव्यक्ति की आज़ादी हो, उनको सुनने की उन पर ध्यान दिया जाए। बच्चे को शिक्षा सबसे ज़रूरी दी जाए, बच्चों को युद्ध से बचाया जाए, ये भी सिंपल पॉइंट है, धरती को बच्चों के लिए बचाया जाए। तो इसका अर्थ यही है कि जो आने, अगर हम आज ध्यान नहीं रखेंगे, आज पानी, पेड़, इन सब चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे तो आ, आगे आने वाले जनरेशन के लिए, आगे आने वाले बच्चों के लिए कुछ नहीं बचेगा। इसलिए कहा जाता है कि आज ध्यान रख लिए, रखिए रखिए अपने बच्चों के लिए पर्यावरण का। तो ये इसमें बताया गया है। लास्ट पॉइंट है, गरीबी से लड़ा जाए और बच्चों पर निवेश के साधन जुटाए जुटाए जाएं। तो बच्चों को प्राथमिकता देते हुए, उन पर ध्यान देते हुए बच्चों पर कई तरह के निवेश किए जाएं और आपदाओं से, निर्धनता से, बीमारियों से उनको बचाया जाए, क्योंकि बच्चे ही देश का एक तरह से भविष्य है, वही देश को आगे बढ़ाएंगे, किसी भी देश की बात करें तो। इसलिए उनको एक असेट मानते हुए, एक संपत्ति मानते हुए उन पर अपना ध्यान रखा जाए और वो आगे आपको महत्वपूर्ण रिजल्ट देंगे। तो इस तरह की कुछ बात इन्होंने रखी गई है इसके अंतर्गत। अब आगे जो टॉपिक लिया गया है वो है 1.5 अधिगम हेतु पर्यावरण के महत्व को पहचानना। तो पर्यावरण अधिगम की हम बात करें तो पर्यावरण का सीखने में कितना महत्व है, ये मैं आगे के लेक्चर, इससे पहले के लेक्चर्स में भी आपको बता चुका हूँ। क्योंकि बच्चे अपने पर्यावरण से सबसे ज़्यादा जुड़ाव महसूस करते हैं, बच्चों पर पर्यावरण का प्रभाव भी सबसे ज़्यादा रहता है और बच्चे इसके प्रति जिज्ञासा भी बहुत ज़्यादा रखते हैं। हमेशा विभिन्न प्रकार की वस्तुओं की खोज करने में, अनुभव प्राप्त करने में हम लोगों की तुलना में उनमें कई ज़्यादा जिज्ञासा होती है। यही यही कारण है कि वो कई चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, सीख सकते हैं। और आसपास का माहौल ही होता है, पर्यावरण ही होता है जो नई चीज़ें सिखाने में, उनको नए अनुभव देने में लगातार मदद करता है। तो सीखने में पर्यावरण का, अधिगम में पर्यावरण का बहुत अधिक महत्व है। पर्यावरण चूंकि मैंने बताया सांस्कृतिक, सामाजिक, राष्ट्रीय, राजनीतिक हर तरह का हो सकता है, प्राकृतिक, तो ये हर तरह की चीज़ें सिखाने में कि संपूर्ण विकास में मदद करता है, शारीरिक, मानसिक हो, हर तरह की मदद करता है। सीखने की प्रक्रिया का ये एक अभिन्न अंग है। आज बच्चे अपने आसपास की चीज़ों को देखते हैं तो कई चीज़ें आप जानते ही हैं, स्कूल में आने से पहले ही वो सीख जाते हैं। आज बच्चे को स्कूल में आने से पहले बारिश, धूप, इनके बारे में नहीं सिखाना पड़ता, क्योंकि वो खुद से ही आसपास के माहौल से सीख लेता है कि कौन सी चीज़ क्या होती है, क्योंकि वो हमेशा खोज में रहता है। घूमना, खोजना, अकेले काम करना और अपने दोस्तों के साथ चीज़ों को करना, किसी भाषा को पढ़ना या अपनी बात को कहना, अभिव्यक्त करना, हमेशा पूछते रहना, कुछ ना कुछ सुनते रहना, कुछ प्रयोग करते रहना, बच्चे ऐसे ही होते हैं। और इस ये कई सारी क्रियाएं हैं जो उनको आम ज़िंदगी से, पर्यावरण से, उनके आसपास के माहौल से सीख कर उनको एक बेहतर संपूर्ण विकास में उनकी मदद करती हैं। जो कुछ तो उनके द्वारा ही होता है, कुछ हमको ये करना चाहिए कि हमको भी उसमें सपोर्ट करना चाहिए। इस बात को समझते हुए वो आगे मैं आपको बताऊंगा। बच्चों को ये पहले अनुभव पर्यावरण के संबंध में उससे आगे सिखाने में काम लाएं। तो यही मैं कह रहा हूं कि बच्चे नेचुरली बहुत कुछ सीख लेते हैं, आपको भी इसको समझना होगा। आज अगर आप एक, मैं आप एक सजेशन दूं कि अगर आप बच्चे को कोई पाठ पढ़ा रहे हैं जो कि बारिश से संबंधित है, तो आप जानते हैं वो बारिश को जानता है। अगर आपके सामने उसी समय बारिश हो रही है तो आप प्रैक्टिकली बच्चों को क्लासरूम से बाहर ले जाकर बारिश के संबंध में अगर कुछ चीज़ें बताएंगे तो वो उनके लिए जीवन भर का ज्ञान बन जाता है और प्रैक्टिकली वो उसको हमेशा रखते हैं। कोई भी ऐसी चीज़ हो वो उनकी ज़िंदगी भर के लिए जुड़ जाती है। तो आप ऐसे प्रत्यक्ष अनुभवों से पर्यावरण के उनको सिखाने का प्रयास करें और जिससे कि वो एक अच्छी लंबे समय तक उस ज्ञान को सहेज कर रख पाएँ। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में, जो कि एक बड़ी रूपरेखा थी, नेशनल फ्रेमवर्क जो था एजुकेशन का, उसमें पर्यावरण के महत्व को पहचानते हुए इसमें भी बहुत ज़्यादा प्रावधान इसमें किए गए हैं कि कितनी महत्वपूर्ण चीज़ है। तो उन्होंने भी इस चीज़ को माना है और बच्चों को पर्यावरण व उसके सिखाने के बारे में या पर्यावरण से सीखने के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट दिए हैं, वो हम जान लेते हैं। यहाँ पर पहला पॉइंट है, सभी बच्चे स्वभाव से ही सीखने के लिए प्रेरित रहते हैं, उनमें सीखने की क्षमता होती है। तो ये मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि बच्चे में एक नेचुरल उनके अंदर सीखने का जज्बा होता है, एक जिज्ञासा होती है जिससे कि वो हमेशा उत्सुक रहते हैं सीखने की। तो इस बात को आप समझें और उसका इस्तेमाल करें। अर्थ निकालना, अमूर्त सोच विकसित करना, विवेचना करना, ऐसे कई कार्य हैं। इसका मतलब ये है कि बच्चे हर चीज़ का अर्थ निकालना चाहते हैं। आप देखते हैं कई बच्चे से कई सवाल करते हैं। बच्चों में एक अमूर्त सोच विकसित करना, यानी कि वो मानसिक तौर पर इतने सक्षम हो कि खुद चीज़ों को सोच सकें, समझ सकें। ऐसी ही शुरू से ही उनमें विकास करना चाहिए, उनको सजेशन देने चाहिए, उनकी हेल्प करनी चाहिए। हर कार्य को तर्क के अनुसार कर सकें, हर चीज़ की की कहना चाहिए एनालिसिस कर सकें, उसकी विवेचना कर सकें, तो बच्चे बेहतर बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं और ये आपके द्वारा बहुत अच्छे से किया जा सकता है। बच्चे व्यक्तिगत स्तर पर तथा दूसरों से भी भिन्न तरीकों से सीखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी दूसरे के एग्जाम्पल से सीख लिया, किसी को कोई चीज़ करते हुए देख लिया, किसी का प्रयोग करते हुए देख लिया, किसी को पढ़ते हुए, किसी को बात करते हुए, यानी कि बच्चे हर समय कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं। तो आ, उनकी जो सीखने की और हर चीज़ पर विचार करने की जो प्रवृत्ति है उस पर आप ध्यान दें और उसको एक सही दिशा में लगाएं जिससे कि बच्चा अच्छे से सीख सके। आज हम देखते हैं बच्चा किसी भी चीज़ पर सवाल करता है तो कई बार हम उसे चुप करा देते हैं, तो ऐसा ना करें, उसकी जिज्ञासा को सही दिशा में और सही आ, आ, सिखाने में आप सही पॉइंट की तरफ मोड़ें तो वो बहुत कुछ अच्छा सीख सकता है। आखिरी पॉइंट है, स्कूल के भीतर बाहर दोनों स्थानों पर सीखने की प्रक्रिया चलती रहती है, ये हम जानते हैं, और इन दोनों स्थानों में यदि संबंध बनाएंगे तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। फॉर एग्जाम्पल, एक मैं सबसे अच्छा उदाहरण देता हूं आपको कि आज अगर हमको ये पता है कि भारत को स्वच्छ रखना है, स्वच्छता ज़रूरी है। अगर आप बच्चे को ये स्वच्छता की चीज़ को उसकी आम ज़िंदगी से जोड़ देते हैं। आज बाहर भी कई प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं गवर्नमेंट के द्वारा, तो वो कहीं ना कहीं उनसे अंदर उनकी बाहरी ज़िंदगी में और अगर स्कूल में भी उस तरह की चीज़ें सिखाई जा रही हैं तो उससे जुड़ाव महसूस करता है, संबंध महसूस करता है। उसे आज स्कूल की किताबों में भी स्वच्छता को लेकर कई पाठ होते हैं, तो इन तीनों चीज़ों को अगर जोड़ दिया जाए तो वो बहुत बेहतर सीख सकता है और उस ज्ञान को हमेशा सहेज के रख सकता है, एक अच्छा नागरिक भी बन सकता है। तो ये सब यहाँ पर बताया गया है कि बच्चों के भौतिक सामाजिक पर्यावरण के साथ उनको जोड़ें, उनकी उत्सुकता को पोषण दें और उन्हें सवाल पूछने दें, उनकी सवालों के जवाब दें और हर चीज़ के बारे में बताएं, नए नए अनुभव उन्हें को तो उनको दें, उनके सामने नई चुनौतियाँ पेश करें और इन अनुभवों के आधार पर ही बच्चों को अपना ज्ञान, अपने मूल्यों का विकास करने दें, जो कि होता भी है। और ये अनुभव संपूर्ण जीवन की सीख बदल में बदल जाते हैं। इसी को सतत विकास और शिक्षा का व्यापक उद्देश्य कहा गया है। तो समझ गए होंगे आप इस पॉइंट को, इस चीज़ को। ना केवल ये पढ़ाई है बल्कि एक हम लोगों के लिए और शिक्षक के तौर पर तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम क्या योगदान दें बच्चों को एक बेहतर नागरिक बनाने के लिए। तो I am sure आप इसको इसी सोच से पढ़ रहे होंगे। तो इस टॉपिक को बस यहीं ख़त्म करते हैं और इसी के साथ हमारी यूनिट वन जो है कोर्स पाँच की यहाँ पर ख़त्म होती है, इकाई एक ख़त्म हो रही है। तो हमने एक यूनिट कंप्लीट कर ली है। तो आगे हम लेक्चर्स में अगली यूनिट को कवर करेंगे। सो आप इस वीडियोस को लाइक जितना हो सके कीजिए और शेयर कीजिए औरों के साथ में। सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए अभी और घंटी के आइकन को दबाइए हर वीडियो की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। Thank you.